Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. अगर आप एक स्टेनलेस स्टील का यूटेंसिल्स लेना चाहते हैं और अपने पूरे किचन को एक बेहतरीन कुकवेयर से भरना चाहते हैं और साथ ही साथ उसकी यूटिलिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, तो उसके लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Maxima की तरफ से एक cook and serve pot. Cook and serve pot भी कह सकते हैं, साथ ही साथ इसको जो मैं पर्सनलाइज अपनी भाषा में कह सकता हूँ, ये है एक तरीके का Biryani pot. क्योंकि क्या होता है, जनरली क्या होता है, हमारे पास बहुत सारे बिरयानी पॉट्स होते हैं जो कि एल्यूमिनियम के हो सकते हैं, बाकी किसी और मटेरियल के हो सकते हैं, जो कि एक लॉन्ग लास्टिंग में आपको हेल्दी कुकिंग का एक्सपीरियंस नहीं देंगे। बट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट जो कि फिनिशिंग के साथ आता है, साथ ही साथ all over India, all over world में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये प्रॉपर इंडियन मैन्युफैक्चरिंग के साथ है और इतनी वर्ल्ड क्लास फिनिशिंग के साथ है कि इसकी अनबॉक्सिंग करने के बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि कितना बेहतरीन डिज़ाइन और यूटिलिटी है। तो यहाँ पे ये जो Cook and serve pot है ये ट्वेंटी सेंटीमीटर का है। इसको जरा सा अनबॉक्स करते हैं, फिर इसके बारे में आपको डिटेल बताते हैं। सबसे पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अनबॉक्स करने के बाद इसका ये Sauspot निकाल लेते हैं, फिर आपको इसके बारे में डिटेल बताते हैं। देखिए, अनबॉक्सिंग करने के बाद सबसे पहले इसके ऊपर आपको प्योर स्टेनलेस स्टील की लिड मिलती है, जो कि एक तरफ से मैट फिनिशिंग होगी, एक तरफ से ग्लॉसी फिनिश होगी। इसके बारे में अभी हम डिटेल में बात करेंगे, जरा इसको रख लेते हैं साइड में। अब हम बात कर लेते हैं अपने Sauspot की। ये जो Sauspot आता है इसकी जरा पन्नी आप ही के सामने हटा लेते हैं और यहाँ पे बात कर लेते हैं ये Maxima की। यहाँ पे आपको Maxima का वारंटी कार्ड मिल जाता है जो कि हम साइड में रखते हैं। अब आपको दिखाते हैं आपका Sauspot. ये Sauspot एक प्रॉपर Bhagona के शेप में दिया हुआ है जिसकी फिनिशिंग लाजवाब है। अंदर से आपको प्रॉपर मैट फिनिशिंग मिलती है जो कि आपके क्लीन करने में और इसमें आपको कोई भी तरीके का स्पैचुला चलाने में आसानी होगी, बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आएंगे क्योंकि पहले से ही इसमें मैट फिनिशिंग अंदर से दे दी है। अब हम बात कर लेते हैं इसके रिपीट्स की। तो रिपीट प्योर स्टेनलेस स्टील के रिपीट्स दिए हुए हैं यहाँ पे, और जो कि एक बहुत ही प्रॉपर तरीके से फिक्स किए गए हैं। और बात कर लेते हैं इसके हैंडल्स की। तो हैंडल की बात क्या करें, ये तो बहुत ही अच्छी रिपीट्स के साथ आता है। ये देखिए, एक बहुत ही प्यारी और बहुत ही अच्छी रिपीट्स के साथ आता है। इन्वर्टेड हैंडल्स मिलते हैं जो कि बॉडी के साइड में अटैच्ड होते हैं। साइड में अटैच होने की वजह से बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिल जाता है स्टे कूल हैंडल का। यहाँ पे नीचे बात कर लेते हैं तो यहाँ पे Maxima की ब्रांडिंग मिल जाती है जिसमें ये मेड इन इंडिया लिख के देते हैं, जो कि हमारे और आपके लिए बहुत ही प्राउड की बात है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे बीस सेंटीमीटर डायामीटर जो होगा वो बीस सेंटीमीटर का होगा। लीटर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे ये वाला जो स्टार्टिंग साइज है वो तीन पॉइंट एक लीटर का है। इसमें और भी साइजेस आते हैं, बीस, बाईस, चौबीस सेंटीमीटर भी आते हैं, तो उसका भी हम बहुत जल्द आपको रिव्यू देंगे। अगर आपको ये इसका रिव्यू पूरा डिटेल में चाहिए तो मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, मैं कल ही इसकी वीडियो अपलोड कर दूंगा आप लोगों के लिए। और यहाँ पे ये लोग देते हैं एटीन बाई एट एल्यूमिनियम और स्टेनलेस स्टील। इसके बारे में मैं डिटेल में बताता हूँ आपको। Eighteen by eight aluminium and stainless steel का मतलब हो जाता है कि यहाँ पे आपको अंदर की तरफ मिलती है थ्री ज़ीरो फोर ग्रेड की स्टील, जो कि आपकी बिल्कुल नॉन रिएक्टिव टाइप से काम करती है। प्लस जितना भी फूड मटेरियल आप इसमें कुक करेंगे वो हाइजीनिक सरफेस में होगा। इन दोनों के बीच में आपको ये देखिए तीन लेयरिंग मिल रही होगी। यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये ये देखिए तीन लेयर्स आपको दिख रही होंगी, जिसमें ऊपर की लेयर स्टील की है, नीचे की लेयर स्टील की है और जो बीच में है वो आपको दिया हुआ है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम देने की वजह से ये हो जाता है कि आपकी जो कुकिंग होगी वो यूनिफॉर्म हीट में होगी। प्लस स्टील देने का कारण ये हो जाता है कि आपको अपना फूड जो भी रेसिपी है आप हाइजीनिक सरफेस में कुक करेंगे। साथ ही साथ स्ट्रेंथ की बात कर लेते हैं तो ऑब्वियस सी बात है एक एक सिंगल लेयर ऑफ स्टील भी बहुत ज़्यादा मजबूत होती है, तो यहाँ पे तो आपको थ्री लेयर्स मिल रही हैं, जिसकी वजह से ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो ये आप generation to generation pass on कर सकते हैं। मैं आपको बता सकता हूं कि अगर आज आपने ये ट्राइप्लाई ले ली या ये ले ली या इसकी ये कढ़ाई भी मैंने साइड में एज ए सैम्पल की तरह रख रखी है, तो इस टाइप की कढ़ाई अगर आपने ट्राइप्लाई की ले ली, इसका भी लिंक अभी आपको मैं दे दूंगा, जिससे आपके लिए आसानी हो जाएगी कि ये ट्राइप्लाई की स्टील के बारे में भी जानने के लिए। बात कर लेते हैं Sauspot की। Sauspot जो होता है ये आपका डेली बेसिस पे है, कोई भी चीज़ आपको छोटे बच्चे की स्टरलाइज करनी है, इसमें आपको कोई भी चीज़ अगर आ, मिल्क बॉईल करना है या आपको खीर बनानी है, खीर तो बहुत ही मतलब ये समझे कि बहुत ही अच्छी तरीके से बनेगी। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जितने भी यूटेंसिल्स होते हैं ये बहुत अच्छी तरीके से लॉन्ग लास्टिंग में आपका बहुत सारा पैसा बचा लेते हैं। उसका रीज़न ये होता है, इसमें आपका जो भी गैस का खर्चा होता है, एल पी जी का खर्चा होता है, इंडक्शन में आ, जो वोल्टेज का खर्चे होते हैं, ये सब जो बिजली के खर्चे होते हैं ना, ये सब बचा लेता है। क्योंकि पहली चीज़ तो ये बहुत ज़्यादा हीट आपका लेता नहीं है, बिल्कुल सिम पे बहुत ही अच्छी तरीके से कुकिंग एक्सपीरियंस देगा, साथ ही साथ फास्ट कुकिंग एक्सपीरियंस देते हैं। ये जितने भी ट्राइप्लाई स्टील के यूटेंसिल्स मैं आपको दिखाता हूँ, ये सब आपके बहुत ही फास्ट कुकिंग का एक्सपीरियंस देगा। यहाँ पे बात कर लेते हैं इसकी प्रॉपर फिनिशिंग की। देखिए ये जो Sauspot है ये आपको प्रॉपर आ जाता है एक Bhagona के शेप में, टोप के शेप में, जिसमें साइड में एक बहुत ही स्टेकूल हैंडल मिलता है जो कि कंप्लीट स्टेनलेस स्टील का है। कहीं भी प्लास्टिक या आपको सिलिकॉन टाइप की चीज़ें नहीं मिलेंगी, जिसकी वजह से आपके लिए क्लीन करना बिल्कुल आसान रहेगा। यहाँ पे मैंने आपको रिपीट्स पहले ही दिखा दिया, इनर सरफेस से आउटर सरफेस से दिखानी है तो ये देखिए बहुत ही क्लियर रिपीट्स के साथ है। और बात कर लेते हैं इनर सरफेस की, जो कि मैट फिनिशिंग में आती है। आउटर सरफेस जो होती है वो यहाँ से साइड से ग्लॉसी फिनिश होती है और नीचे से base, gas, induction, heater, ceramic सब पे चलेगा, ये सब पे चलेगा आपका। और इसमें आप बात कर लेते हैं इसकी लिड की। देखिए लिड ज़रूरी हो जाती है इसमें, क्योंकि लिड के बिना तो वो ऑब्वियस सी बात है, कोई भी चीज़ अगर आप कुक कर रहे हैं तो उसमें आपको लिड की ज़रूरत पड़ेगी। तो लिड भी इसमें स्टेकूल हैंडल की मिल जाती है। यहाँ पे आपको बहुत ही क्लियर फिनिशिंग मिलेगी जो कि प्योर स्टेनलेस स्टील की होती है। यहाँ पे आपको मिल जाएगी मैट फिनिशिंग जो कि आपके लिए क्लीन करना आसान होता है। रिपीट हमेशा आपको स्टेनलेस स्टील की मिलती है और ये आपका प्रॉपर लुक है। तो ज़रा लिड को हम लगा लेते हैं, फिर आपको एक प्रॉपर लुक देते हैं। ये देखिए ये आपका पूरा लुक आ जाएगा आपके Sauspot का, जो कि ट्राइप्लाई स्टील में है। ट्राइप्लाई स्टील आपकी हमेशा आपका साथ देने वाली है और साथ ही साथ हर तरीके के कुकटॉप में ये काम करेगी। अगर आपको ये ट्राइप्लाई स्टील पसंद आ रही हो और इसकी पूरी सीरीज़ की आपको वीडियोस चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हमारी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much, keep supporting us.